अस्सलाम वालेकुम। तो welcome back to our deep learning series. आज इस वीडियो में हम neural network और उसके fundamentals के बारे में जानने वाले हैं कि neural networks होते क्या हैं, उनके पैरामीटर्स क्या होते हैं, उनके fundamentals क्या होते हैं, उनके बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या होते हैं, किन चीज़ों पर बेस करता है हमारा पूरा neural network और कैसे वो वर्कआउट करता है। स्टार्ट करते हैं हम इसकी डेफिनेशन से कि जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, neural network एक कॉम्बिनेशन ऑफ न्यूरॉन्स होता है, या इसको आप कोई भी सिंपल नेटवर्क भी कह सकते हो। जैसे कि हमारे पास टेलीकम्युनिकेशन में डिफरेंट नेटवर्क्स होते हैं इंटरनेट कनेक्शंस के लिए, वैसे ही आप इसको कोरिलेट कर सकते हो किसी भी इदारे के साथ, और उसमें जो बंदे होते हैं उनका एक साथ जो कनेक्शन होता है वो हमारा इनमें कनेक्शन है नोड्स के बीच में। उसमें फिर हिडन लेयर्स भी आ जाती हैं, मतलब उनका कनेक्शन कैसे बना वो हमें नहीं पता, पर वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं इनपुट और आउटपुट के थ्रू। Is that fine? अगर हम इसकी डेफिनेशन को देखें तो इसकी डेफिनेशन है computer system modelled on human brain and nervous system. Human brain के हिसाब से और इसके नर्वस सिस्टम के हिसाब से जो neural network बना हो या उसके ह्यूमन ब्रेन की मिमिक किया गया neural network, उसे हम कहते हैं एक सिंपल neural network. आर्टिफिशियली इसे क्रिएट किया जाता है तो इसे सिंपली कभी-कभी ऐसे भी कहा जाता है कि ये artificial neural network है। हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगर हम एक, एक image का एग्जाम्पल लेते हैं तो एक image को अगर कोई कंप्यूटर कैसे अंडरस्टैंड करेगा? अगर हम फॉर एन इंस्टेंस इसकी पिक्सल्स ले लेते हैं 28, 28, मतलब विड्थ भी उसकी 28 होगी और उसकी हाइट भी 28 होगी। तो अगर 28 मल्टीप्लाई बाय 28 हम करेंगे तो कितने होंगे? आप बताएं कमेंट सेक्शन में हमें कि 28, 28 विड्थ और हाइट इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा? I think so 784 होगा। अगर ये image हम एज एन इनपुट दे रहे हैं तो इसका एक एक पिक्सल एक एक न्यूरॉन में जाएगा 784, और वो फिर मल्टीपल लेयर्स से होते होते क्या होगा, उसमें से फीचर्स एक्सट्रैक्ट होंगे। फीचर्स कौन से एक्सट्रैक्ट होंगे? जिस जिस पिक्सल में नंबर रिटर्न होगा हम उसको पकड़ेंगे, उनमें से फिर पार्ट्स तोड़ेंगे कि फॉर एग्जांपल 8 हमारा ऐसे बनता है तो उसमें ये चंक, ये चंक, ये चंक, ये चंक, ये चंक और ये चंक, ये सारे चंक्स मिलकर हिडन लेयर्स में कॉम्बिनेशंस बनाते हैं कि फॉर एन इंस्टेंस ये हमें मिल गया तो ये कौन सा नंबर हो सकता है। मल्टीपल नंबर्स उसको पहले अंडरस्टैंड करवाने पड़ते हैं किसी भी मॉडल को। जब उसको अंडरस्टैंड हो गए तो वो ऐसे ही चंक्स में उनको तोड़कर रखता है और फिर उनके साथ उसको कोरिलेट करता है। जब भी हम उसे कोई भी इनपुट देते हैं तो उनके साथ वो उनको कोरिलेट करता है कि कितनी कोरिलेशन बन रही है इन दोनों पार्ट्स की। अगर ज़्यादा कोरिलेशन होगी तो वो उस नंबर की तरफ जाएगा।
कि ये ये नंबर हो सकता है। अगर हम हिडन लेयर्स को देखें तो हिडन लेयर्स कैसे वर्कआउट करती हैं। फॉर एन इंस्टेंस हमने एक image दी डॉग की, एक इनपुट image दी, वो ब्रेक हुई पिक्सल्स में, ये हमारी ब्रेक हुई पिक्सल्स में, यहाँ पे हिडन लेयर्स में आई। तो pixel value detected, first layer में डिटेक्ट हुए पिक्सल्स, सेकंड लेयर में एजेस आइडेंटिफाई हुई, फिर कॉम्बिनेशन ऑफ पिक्सल्स और एजेस दोनों आइडेंटिफाई होंगी हमारी थर्ड लेयर में, फिर फीचर आइडेंटिफाई होंगे और फिर कॉम्बिनेशन ऑफ फीचर्स आइडेंटिफाइड। इसमें इंपॉर्टेंट फीचर्स सिर्फ हमारे पास आते हैं, सब फीचर्स नहीं आते, ताकि कर्स ऑफ डायमेंशनैलिटी से भी हम बच सकें। उसके बाद हमारे पास फाइनली आउटपुट आ जाता है कि ये एक डॉग है। ऐसे वर्कआउट करती हैं कोई भी हिडन लेयर्स, पर सम टाइम्स ऐसे भी नहीं होता कि बिल्कुल ऐसे ही वो वर्कआउट करें। हम अगर कम या ज़्यादा बना देते हैं तो उनमें अप्रॉक्सीमेट करना कि कौन सी हिडन लेयर में कौन सा काम हो रहा है, ये मेन इशू होता है। और इसी वजह से हम मैथमेटिक्स को देखते हैं कि किसी भी neural network की बैकएंड की मैथमेटिक्स क्या है, जिसके थ्रू हम देख सकें कि हिडन लेयर्स में या इनपुट लेयर से कोई भी चीज़ आई तो वो कैसे वर्कआउट करती है। हम देखते हैं इसके fundamentals को। इसका पहला फंडामेंटल है वेट्स एंड बायसेस, जो कि मैं आपको बता रहा था। किसी भी दोस्त को आप कॉल कर रहे हो फॉर एन इंस्टेंस किसी काम के लिए और वो आपका काम नहीं करता तो उसका वेट कम हो जाएगा एज़ कंपेयर टू किसी दोस्त को आप कॉल कर रहे हो और वो आपका काम कर रहा है तो उसका वेट आपकी नज़रों में बढ़ जाएगा, आप सेकंड टाइम भी उससे ही कॉल करोगे। तो वो होता है वेट। बायसनेस, बायसनेस मतलब आप खुद बोलो कि यही बंदा है जो कि काम कर सकता है और आपको पता है कि वो काम नहीं कर सकता, पर फिर भी आप प्रायर कुछ रीजंस की वजह से उसका नाम ले रहे हो, शायद वो आपकी फैमिली मेम्बर हो इसीलिए आप उसका नाम ले रहे हो। ये होती है biasness. Batch size, batch size मतलब इनपुट के लिए आप कितनी बैच की साइज रखना चाह रहे हो। जैसे यूनिवर्सिटी में हम देखते हैं हर बैच का एक नंबर होता है ना कि इस बैच में इतने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, तो ये बैच साइज उसी को ही हम बोल रहे हैं। लॉस फंक्शन, लॉस फंक्शन जो होता है वो होता है कि हमारी एक्चुअल वैल्यू और ये हमारी प्रेडिक्टेड वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू से प्रेडिक्टेड वैल्यू कितनी कम है, उनके बीच में जो डिस्टेंस है उसको मेयर करके हमें लॉस फंक्शन बताता है। लर्निंग रेट, लर्निंग रेट क्या होना चाहिए, स्टेप बाय स्टेप जो हम लर्निंग कर रहे हैं वो कितनी होनी चाहिए, ये होता है हमारा लर्निंग रेट। हम एक एक को अब देखते हैं। वेट्स एंड बायसेस की अगर हम डेफिनेशन को देखें तो weights are numerical parameters which determine how strongly each of the neuron affects the other. Weight होता है कि एक न्यूमेरिकल पैरामीटर्स ही होते हैं जो इनपुट के साथ असाइंड हो जाते हैं और वो अफेक्ट करते हैं एक दूसरे पर।
कैसे अफेक्ट करते हैं? अगर एक वेट बढ़ गया तो दूसरा कम होना है, दूसरा कम हो गया तो दूसरा, दूसरा या तीसरा बढ़ना है, क्योंकि उनका सम अप होकर वन हमेशा होता है, तो वो हमेशा पॉइंट्स में ही होते हैं, ज़ीरो से लेकर वन के बीच में। बायसनेस जो एडिशनल पैरामीटर होता है जिसके हिसाब से वेट्स भी एडजस्ट होते हैं, और हम अगर इसका फॉर्मूला देखें तो इसका फॉर्मूला है output is equals to sum, हमारे पास जो फंक्शन होता है weights multiply by inputs plus bias. Biasness भी मैटर करती है। उसके बाद हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वेट्स एडजस्ट कैसे होते हैं। हमने कोई भी यहाँ पे एक image दी, ये image जो हमारे पास आई है ये ए रिप्रेजेंट कर रहे हैं न्यूरॉन्स को, और जो डब्ल्यू है वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे वेट्स को, और इनका सम अप होकर फिर हमारे पास बायसनेस हम कैलकुलेट करते हैं और उसके बेसिस पे फिर हमारे पास जाके आउटपुट आता है। हम यहाँ पे बायसनेस को अब देखने वाले हैं। जब हमारे पास वेट्स आ गए जो कि मल्टीप्लाई हो रहे हैं एक एक पिक्सल के साथ, फिर हमारे पास बायसनेस आ जाती है और फिर हम बायसनेस को कैलकुलेट करते हैं और जो हमारे पास आउटपुट का फॉर्मूला था उसमें अप्रॉक्सीमेट करते हैं कि हमारा फाइनल आउटपुट क्या होने वाला है on the basis of weights and biases. अगर हम इस एक वीडियो को देखें तो इसमें क्या हो रहा है, एक हमारे पास पिक्चर आई है नाइन, जो कि पहले यहाँ पे आई, ठीक है, यहाँ पे आने के बाद दूसरे न्यूरॉन्स में गई, फिर तीसरे में गई, फिर चौथे में गई। अब इनमें हो क्या रहा है, यहाँ पे तो हमारे नंबर ऑफ पिक्सल्स हैं, पिक्सल्स आए, यहाँ पे फीचर्स एक्सट्रैक्ट हो रहे हैं हमारे कि इसमें जो पिक्चर है वो कौन-कौन से image जो हमने उसे पहले से ही पढ़ाए हैं, मॉडल को लर्न करवाया होगा, उसके बेसिस पर ही हम उससे पूछ रहे हैं कि कौन सा नंबर ये हो सकता है, तो वो कोरिलेट कर रहा है कि इसमें कौन-कौन से पार्ट्स हैं जो कि दूसरे नंबर्स में भी थे जो हमने लर्न किए हैं। यहाँ पर उसने लर्न किया, यहाँ पर ज़्यादा ही न्यूरॉन्स एक्टिव हो गए। यहाँ पर अगर हम देखें, जहाँ पर और भी पार्ट्स को गौर से देखा जा रहा है फीचर्स को, तो वहाँ पर सिर्फ चार न्यूरॉन्स एक्टिव हुए। फिर आखिर में उसने बता दिया जो पिक्चर आपने दी है वो नाइन की है। क्यों? क्योंकि उसमें सिर्फ एक्टिव वही न्यूरॉन्स हुए होंगे जो कि हम उन न्यूरॉन्स को लर्न करवा चुके हैं कि इस इस शेप में अगर वो टूटा हुआ हो तो वो नाइन हो सकता है। हम यहाँ पर आते हैं एक सिंपल एग्जाम्पल की तरफ कि यहाँ पर हम इनपुट दे रहे हैं और उसके साथ वेट्स असाइंड हैं। वेट्स जो है उनकी असाइन जो असाइंड होते हैं वो शुरू में भी असाइन होते हैं और उसके अलावा फॉरवर्ड प्रोपगेशन और बैकवर्ड प्रोपगेशन के बाद भी वो चेंज होते रहते हैं, विथ टाइम वो चेंज होते रहते हैं और इसीलिए ही बोला जाता है कि ज़्यादा इपॉक्सेस यूज़ करें। पर ज़्यादा इपॉक्सेस यूज़ करने का एक बड़े से बड़ा नुकसान ये है कि ओवर फिटिंग हो जाती है। और ओवर फिटिंग क्या है वो आप सब लोगों को पता है, इसीलिए आप सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि ओवर फिटिंग होती क्या है। जब ये यहाँ पर हो गई फीचर्स एक्सट्रैक्ट, अब न्यूरॉन्स ने कर लिए, समेशन फंक्शन आ गया, उसके साथ बायसनेस ऐड होगी, उसके बाद Activation function लगेगा। Activation function हमें आउटपुट दिखाने में हेल्प आउट करता है। सिंपल कॉन्सेप्ट Activation function का ये है। फिर वो वेरी करता है कि हमारा इनपुट क्या है, मल्टी क्लास वेरिएबल है या बाइनरी क्लास वेरिएबल है या लीनियर है या नॉन लीनियर है, उसके बेसिस पे हम Activation function बताते हैं और यहाँ पर हमारा आउटपुट आता है। बैच साइज, बैच साइज शुरू करने से पहले मैं आप सबको कहूँगा कि अपने आप पानी पीते रहें और स्टे हाइड्रेटेड। बैच साइज जो हमारी है ये रेफर करती है कि नंबर ऑफ इनपुट्स कितने होने चाहिए। अगर हम इस एग्जाम्पल को देखें पिक्चर वाले को, तो यहाँ पे बी डिफाइंड है 2048, तो यहाँ पे इनपुट जो होंगे वो 2048 होंगे और एक्स एक्सिस पे हमारे ईपॉक्सेस हैं, वाई एक्सिस पे हमारा एरर है। With the rate of epochs आप देखें एरर भी कम होता जा रहा है, तो ये चीज़ें मैटर करती हैं। उसके बाद है हमारे पास लॉस फंक्शन। लॉस फंक्शन क्या होता है, हमारी जो मेन टारगेट वैल्यू है, ठीक है, हमारी टारगेट वैल्यू ये है पर हम पहुंचे हैं यहाँ पर, तो इनके बीच में जो डिस्टेंस होगा ना वो हमारा होता है लॉस फंक्शन। सिंपल कॉन्सेप्ट है लॉस फंक्शन का। फिर लॉस फंक्शन जो होते हैं वो रिग्रेशन के लिए और क्लासिफिकेशन के लिए दोनों अलग होते हैं। रिग्रेशन के लिए हमारे पास एमएसई आ जाता है, एमएई आ जाता है, हब लॉस आ जाता है, हबर्ड लॉस भी उसको हम कहते हैं। उसके अलावा हमारे पास आ जाता है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन में हमारे पास क्रॉस एंट्रोपी आ जाती है क्लासिफिकेशन के लिए, स्पेयर्स क्रॉस एंट्रोपी। उसके बाद अगर हम इस एक वीडियो को देखें तो ये जो है ये एक नॉन कॉन्वेक्स पिक्चर है। नॉन कॉन्वेक्स क्या होती है, जिसमें जो हमारी मेन, अ, लीस्ट पॉइंट है, मतलब ये जो कोना है हमारा वो एक ही होता है, मतलब मल्टीपल ऐसे हमारे पास डाउन साइड्स नहीं होते हैं। अब अगर हम इस पिक्चर में देखें तो ये पहले यहाँ पर था, अगर रोल होके यहाँ पे, यहाँ पे ये स्टेप लेफ्ट था पॉजिटिव में, अगर हम यहाँ पर देखें तो ये स्टेप राइट हो गया नेगेटिव में, और अगर ये यहाँ पर आ गया तो ये हुआ लोकल मिनिमम में। अगर हमें इसे ग्लोबल मिनिमम में लेकर जाना है तो ग्लोबल मिनिमम यहाँ पर होगी जो कि सबसे नीचे होगी।
हम लॉस फंक्शन यूज़ क्यों करते हैं? लॉस फंक्शन स्पेशली यूज़ होता है वेट्स को एडजस्ट करने के लिए। बैक प्रोपगेशन में हम कैलकुलेट करते हैं वेट्स को, लॉस को, और लॉस जो है उसके थ्रू हम वेट्स को एडजस्ट करते हैं। फॉर एन इंस्टेंस, आपने किसी दोस्त को एक काम बोल दिया, यार ये काम मुझे करवा दो, पर जब आप उसके साथ जा रहे थे वो काम करवाने के लिए तो उसने अपने काम भी वहाँ पर बताने शुरू कर दिया, मुझे ये काम करवाना है, ये काम करवाना है, ये काम करवाना है। तो उसमें अगर आपका लॉस है तो फिर आप क्या कहोगे, आप सेकंड टाइम उसको बोलोगे ही नहीं, आपके वेट्स एडजस्ट हो जाएंगे कि इस बंदे को काम का बोलना ही नहीं, ये अपने काम शुरू करवा देता है। सो, यही कॉन्सेप्ट neural networks में भी होता है। अगर हम लर्निंग रेट को देखें तो लर्निंग रेट होता है स्टेप बाय स्टेप लर्निंग। अब ये जो लर्निंग रेट है ना, ये बेसिक लर्निंग रेट है और हमेशा लर्निंग रेट यही चूज़ करना चाहिए कि मिनिमम हो। यहाँ पे हमने लर्निंग रेट रखा है 0.01, तो ये स्टेप बाय स्टेप उसको लर्न करता जाना है। अगर हम यहाँ पे ज़्यादा रखते तो फिर हमारे लिए मसले आ सकते थे, और लर्निंग रेट जितना कम होगा उतना हमारे लिए अच्छा होगा, क्योंकि हम वेट्स को उस हिसाब से एडजस्ट करवा सकते हैं और बायसनेस को भी उस हिसाब से कम कर सकते हैं और लॉस को भी देख सकते हैं कम हो रहा है या किसी सैडल पॉइंट पे रुक गया है। इसके साथ हम एक्यूरेसी को भी देख सकते हैं। बेस्ट लर्निंग रेट यही होता है कि आप बिल्कुल जो मिनिमम पॉइंट है ना वहाँ तक पहुँच जाओ किसी भी थ्री डी प्लेन में। उसके बाद अगर हम फाइनली यहाँ पे बात करें लर्निंग रेट की, तो यहाँ पे देखें आप लर्निंग रेट 0.03 है, ये स्टेप बाय स्टेप लर्न करता जा रहा है। यहाँ पे हमने 0.03 से 0.4 कर दिया तो वो वहाँ पॉइंट तक तो पहुँच गया, पर बीच में हम कंफ्यूज्ड होंगे कि ये मिनिमम पॉइंट है या नहीं है। अगर हमने लर्निंग रेट को और भी बढ़ा दिया, 1 पॉइंट समथिंग में लेकर चले गए, तो वो सिर्फ बढ़ता जा रहा है, कम नहीं हो रहा। तो इन चीज़ों को देखने के लिए हमें लर्निंग रेट को हमेशा लीस्ट रखना पड़ता है ताकि वो इजीली लर्न कर सके। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। I think so आप सब कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं। हम मिलते हैं अगली वीडियो में और हम उसमें ग्रेडियंट डिसेंट के बारे में डीपली पढ़ने जा रहे हैं, तो उसके लिए आप तैयार रहिएगा। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।